कर दो साल से बीजेपी की सारी एजनसी कई रेड़ मार चुकी है कई लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर फेर कहीं नहीं मिला कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला अगर भ्रष्टाचार वाकई हुआ है तो इतने करोडों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई यह है कि किसी तरह का कोई भ्रष्टाचार हुआ ही नहीं अगर होता तो पैसा भी मिलता ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है कुछ साबित नहीं हो रहा खुले आम गुंडागर्दी चल रही है किसों को भी पकड़ के जेल में डाल दो अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहते हैं मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है जूटे आरोप लगाके फरजी समन भेजके ये मुझे बदनाम करना चाहते हैं मेरी इमानदारी पे चोट करना चाहते हैं इन्होंने मुझे समन भेजे हैं meerे वकीलों ने मुझे बताया कि ये समण गयर कानूनी हैं क्यूंग कानूनी है यह मैंने इनको विस्तार से लिख के भिजाया मैंने बताया कि उनके समण कैसे गयर कानूनी है थे लेकिन उनने मेरी एक不會 बात का जवाब ने लिया